तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं, यदि आप भी battlegrounds mobile India game खेलते हो तो दोस्तों यहां पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती होगी। वो प्रॉब्लम क्या है कि दोस्तों जब आप battlegrounds mobile India game में क्लासिक मोड में कोई भी गेम खेलते होंगे और दोस्तों यहाँ पर आपने जो कंट्रोल सेटिंग कस्टमाइज़ की हुई है यही सेटिंग आपको वहाँ पर देखने को मिलती होगी। लेकिन दोस्तों जब आप TDM मोड में कोई भी गेम खेलते होंगे तो दोस्तों आपने यहाँ पर जो कंट्रोल सेटिंग को कस्टमाइज़ किया हुआ है वो सेटिंग आपको वहाँ पर देखने को नहीं मिलती होगी। मतलब कि जो battlegrounds mobile India game में डिफ़ॉल्ट में कंट्रोल सेटिंग आती है वो आपको वहाँ पर देखने को मिलती होगी। तो आखिरकार आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करोगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों मैं आपको एक ऐसा भी तरीका बताऊंगा जिससे आप एक क्लिक में ये जो क्लासिक की कंट्रोल सेटिंग है इसको आप एक क्लिक में TDM की जो कंट्रोल सेटिंग है उसमें ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक जरूर देख लेना, क्योंकि आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो दोस्तों चलिए बिना कुछ देरी किए हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर आपको राइट साइड में नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा कंट्रोल्स, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा अरेना, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे फिर नीचे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा कस्टमाइज। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि क्लासिक पर नहीं होना चाहिए, अरेना पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों अरेना पर क्लिक करने के बाद आपको कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है नीचे की तरफ। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा कि जो दोस्तों यहाँ पर डिफ़ॉल्ट में मतलब कि बेसिक आता है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। अब दोस्तों मैं आपको इसी को अभी चेंज करके दिखाता हूँ, जो मैंने आपको क्लासिक में दिखाया था वही यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये जो सेटिंग होती है ये TDM के लिए होती है। तो दोस्तों यहीं पर आपको कंट्रोल सेटिंग को चेंज करना पड़ेगा। जैसा आप यहाँ पर कंट्रोल सेटिंग को रख दोगे वही सेटिंग जब आप TDM गेम खेलोगे तो वहाँ पर भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों जैसे कि आपने क्लासिक में जो सेटिंग किया हुआ है वही सेटिंग आप कैसे कॉपी करोगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा क्लासिक TPP, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा copy the firing mode layout of classic TPP, आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे आपके सामने जो क्लासिक में पूरी आपकी कंट्रोल सेटिंग है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल जाएगा सेव, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों ये सेव हो चुका है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा लोड आउट एफपीपी, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के यदि आपने क्लासिक में लोड आउट एफपीपी बनाया हुआ है तो दोस्तों यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने से वो भी आपकी कॉपी हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से TDM मोड की कंट्रोल सेटिंग को चेंज कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा सेव का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप एग्जिट कर सकते हो। अब दोस्तों जब आप TDM मोड में गेम खेलोगे तो ये वहाँ पर आपको अब यही कंट्रोल सेटिंग देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों यदि आप हमें चाहो तो यार इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, मेरा यूजर नेम है Rahul tech tips zero one, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। तो यार तब तक के लिए बाय।